Hello friends, SK rasoi के नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Gur Or Aate Ka Khajur या बोलिए ठकुआ। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम ले लेंगे गुड़। तो ये मैंने गुड़ ले लिया है 300 ग्राम और इसमें डाल देंगे गर्म पानी ताकि ये जल्द से मेल्ट हो जाए। तो इसे हमने साइड कर दिया और ले लिया आटा। आटा हमने ले लिया है 800 ग्राम। इसे हम बीच में गड्ढा कर देंगे और डाल देंगे 200 ग्राम रिफाइंड ऑयल और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, हमने मिक्स करके इसका मुट्ठी बांधा तो ये बंध रहा है। तब हम इसमें गुड़ डालेंगे जो हमने मेल्ट होने के लिए रखा था ना, उसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और छन्ना से छान छान कर थोड़ा थोड़ा करके गुड़ डाल डाल कर आटा को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, हमने आटा को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है गुड़ में। ज़्यादा गीला नहीं करना है हमें। तो इसे हम अगर लंबा वाला बनाना है तो हमने लंबा किया है और गोल वाला के लिए भी हमने गोल किया है। हम दोनों तरह का ठकुआ बनाएंगे। तो ये गोल साइड से हम करते हैं। तो ये वाला देखिए, ये गोल वाला है। अब हम लंबा वाला भी बना लेते हैं। तो देखिए लंबा, इसी तरह से हम सभी ठकुआ को बना कर रेडी कर लेंगे। तो ये हमने रेडी कर लिया बनाकर। अब हम कढ़ाई को चढ़ाएंगे गैस पे। गैस ऑन करके रिफाइंड ऑयल डाल दिया हमने कढ़ाई में। तो ये तेल गर्म हो चुका है अच्छी तरह से। अब हम इसमें डाल देंगे ठेकुआ को। गैस के फ्लेम को हमें मीडियम पे ही रखना है, ज़्यादा हाई हम नहीं करेंगे। तो देखिए ठेकुआ हमारा बनकर रेडी हो चुका है। तो इसे हम निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सभी ठेकुआ को छान कर रेडी कर लेंगे। तो ये हमारा ठेकुआ बनकर रेडी हो चुका है Gur Or Aate का। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही नए रेसिपी के लिए फिर मिलती हूँ मैं अगले नए रेसिपी में। Thanks for watching.